नमो नमः। अद्य वयं सप्तमी कक्षायाः अष्टमः पाठः प्रदूषणम् अस्य अभ्यासकार्यं कुर्मः। प्रथमः प्रश्नः एकपदेन उत्तरत। प्रथमः अस्ति मानवजीवनं केन कारणेन कष्टकरं भवति? मनुष्य का जीवन किस कारण से कष्टकर होता है? तो उत्तरमस्ति प्रदूषण कारणेन, अर्थात प्रदूषण के कारण से मनुष्य का जीवन अत्यधिक कठिन होता है। कीदृशं जलं कुत्रापि न प्राप्यते? किस प्रकार का जल हमें हर जगह पर प्राप्त नहीं होता है? निर्मलं जलम, निर्मल जल हमें हर जगह पर नहीं मिलता है। तृतीय, मानवाः किमर्थं वृक्षाणां कर्तनं कुर्वन्ति? मनुष्य किस लिए पेड़ों को काटते हैं? तो औद्योगिक विकासाय। आधुनिक युगं कीदृशं युगमस्ति? वर्तमान का जो युग है किस प्रकार का युग है? तो औद्योगिक युगम माने उद्योगों का युग है, बिजनेस का युग है। औद्योगिक विकासः कस्य प्रमुखं कारणं भवति? उद्योगों का विकास जो है किसका प्रमुख कारण है? वायु प्रदूषणस्य। वायु प्रदूषण का सर्वप्रथम मुख्य कारण है औद्योगिक विकास। द्वितीय प्रश्नः पूर्णवाक्येन उत्तरत। प्रथममस्ति प्रदूषणसमस्यायाः समाधानं कथं भविष्यति? तो उत्तरमस्ति वृक्षारोपणं कृत्वा तथा यन्त्राणां न्यूनप्रयोगं कृत्वा यज्ञं कृत्वा तथा एकलस्य एव जनस्य अपेक्षया सर्वेषां सहयोगेन प्रदूषणसमस्यायाः समाधानं भविष्यति। अर्थात वृक्षारोपण करके, यंत्रों का कम से कम प्रयोग करके, यज्ञ इत्यादि करके अथवा सभी लोगों के सामूहिक प्रयास से ही इस प्रदूषण समस्या का समाधान होगा। यन्त्रालयानां यानानां च धूम्रेण किं भवति? यन्त्रालयानां यानानां च धूम्रेण अस्माकं वायुमण्डलं दूषितं भवति। अर्थात यंत्रालयों और यानों का धुएं से क्या होता है? तो कहा यंत्रालयों का और यानों का जो धुआं है उससे हमारा जो वायुमंडल है वह दूषित होता है। यदा दूषित वायुः मानव शरीरे प्रविशति तदा किं भवति? माने जब दूषित वायु मनुष्य के शरीर में प्रवेश होता है तो उस समय क्या होगा, क्या होता है? तो यदा दूषित वायु मानव शरीरे प्रविशति तदा विभिन्न रोगाणां कारणं भवति।
केचन जनाः हृदयरोगेण केचन च नेत्ररोगेण दुःखिताः भवन्ति। अर्थात जब दूषित वायु मनुष्य के शरीर में प्रवेश होता है तब विभिन्न रोगों का कारण बनता है। उससे बहुत सारी बीमारियां होती हैं। जैसे कुछ लोग हृदय रोग से परेशान होते हैं, कुछ लोग नेत्र रोग इत्यादियों से दुखी होते हैं। तो इसलिए वायु प्रदूषण मुख्यतः हर परेशानी का मूल कारण है। प्रदूषणस्य प्रमुख प्रकाराः के के सन्ति, अर्थात प्रदूषण के प्रमुख प्रकार कौन कौन से हैं? तो प्रदूषणस्य मुख्य प्रकाराः जलप्रदूषणं, वायुप्रदूषणं, ध्वनिप्रदूषणम् इत्यादयः सन्ति। अर्थात प्रदूषण के मुख्य प्रकारों में एक जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण इस प्रकार के हैं। प्रश्न संख्या तृतीयः, स्थूलपदानि आधृत्य प्रश्ननिर्माणं कुरुत। तो प्रथममस्ति, प्रदूषणकारणात् स्वच्छः वायुः प्राप्तः न भवति। प्रदूषण से स्वच्छ वायु की प्राप्ति नहीं होती है। तो इसका प्रश्न निर्माण में होगा कस्मात् कारणात् अथवा किमर्थं स्वच्छः वायुः प्राप्तः न भवति। भाई क्यों स्वच्छ वायु की प्राप्ति नहीं हो रही है? वैज्ञानिकाः नित्यं यन्त्राणाम् आविष्कारं कुर्वन्ति। उत्तर है, माने कौन वैज्ञानिक लोग नित्य हमेशा यंत्रों का आविष्कार कर रहे हैं? इसका उत्तर है प्रश्न निर्माण में के नित्यं यंत्राणाम आविष्कारं कुर्वन्ति, कौन नित्य यंत्रों का आविष्कार कर रहे हैं? अब आगे, जनाः हृदय रोगेण दुखिताः भवन्ति, लोग हृदय रोग से परेशान होते हैं। इसका उत्तर होगा जनाः केन दुखिताः भवन्ति, लोग किससे परेशान हैं, दुखी हैं। औद्योगिक विकासाय मानवाः वृक्षकर्तनं कुर्वन्ति। औद्योगिक विकास के लिए माने उद्योगों को बढ़ाने के लिए मनुष्य पेड़ों को काटते हैं। तो इसका प्रश्न निर्माण भी बनेगा, औद्योगिक विकासाय किमर्थं मानवाः वृक्षकर्तनं कुर्वन्ति, मनुष्य क्यों पेड़ों को काटते हैं। अब प्रश्न संख्या चत्वारः, यहाँ पर विशेषण विशेष्यं मेलनं कुरुत, माने विशेषण और विशेष्य को मिलाना है। तो सर्वप्रथम है विशेषण पदानि, दूसरा विशेष्य पदानि, इन दोनों को मैचिंग करना है। तो औद्योगिके इसका है काले, निर्मलम जलम, अनेके रोगाः, सर्वाधिकं कष्टकारकं, दूषितं वायुमंडलं, स्वच्छः वायुः। तो ये हो गया प्रश्न संख्या चार। अब प्रश्न संख्या पंच, अब कोष्टकात् उचितं विकल्पं चित्वा रिक्तस्थानानि पूरयत, अर्थात ब्रैकेट से हमें या मंजूषा से हमें सही शब्द को चुनकर रिक्त स्थानों को पूरा करना है। वर्तमान काले तु उद्योगानां डैश सर्वत्र भवति, माने वर्तमान समय में उद्योगों का हर जगह पर क्या हो रहा है? तो उत्तर है विकासः। धूम्रेण डैश वायुमंडलं दूषितं भवति, धुएं से वायुमंडल दूषित होता है। उत्तर अस्माकं, हमारा वायुमंडल दूषित होता है। दूषित वायुमंडलेन अनेके रोगाः उत्पन्नाः डैश। उत्तर है भवन्ति, अर्थात दूषित वायुमंडल से अनेक रोग उत्पन्न होते हैं। सर्वेषां डैश प्रदूषण समस्यायाः समाधानं भविष्यति। सहयोगेन, अर्थात सभी की सहायता से ही प्रदूषण की जो समस्या है उसका समाधान होगा। वैज्ञानिकाः डैश यंत्राणाम् आविष्कारं कुर्वन्ति। नित्यं, क्योंकि वैज्ञानिक नित्य हमेशा ही नए नए यंत्रों का आविष्कार करते रहते हैं। प्रश्न संख्या षट्, अधोलिखित वाक्यानि शुद्धम् अस्ति अशुद्धं वा इति समक्षे लिखत, अर्थात जो नीचे दिए हुए जो वाक्य हैं वो सही हैं या गलत, उनके सामने ही लिखना है। तो सर्वप्रथम है प्रदूषणं हानिकारकं नास्ति, प्रदूषण हानिकारक नहीं है, तो ये वाक्य गलत, अशुद्धम। वृक्षारोपणं सदैव करणीयं, हमें पेड़ हमेशा लगाते रहना चाहिए, तो शुद्ध है। यानानां धूम्रेण वायुः स्वच्छः भवति, गाड़ियों के धुएं से वायु स्वच्छ होती है, तो यह वाक्य गलत है, अशुद्धम। निर्मलं जलं सर्वत्र प्राप्यते, यह वाक्य भी गलत है क्योंकि साफ जल हर जगह पर उपलब्ध नहीं है। यानानाम अधिकः प्रयोगः न करणीयः, गाड़ियों का अधिक प्रयोग नहीं करना चाहिए, यह वाक्य शुद्ध है क्योंकि जितना हम गाड़ियों का प्रयोग करेंगे उतना प्रदूषण बढ़ता जाता है। प्रश्न संख्या सप्त, अब इसमें हमें ठीक मेल मिलाना है, ठीक से जो सही मिलान है उनको करना है, ठीक है जी। मैंने यहाँ पर भी विलोम पद ही है। तो सर्वप्रथम है निर्मलम, तो उसका विलोम पद होगा समलम। दूसरा दूषितम स्वच्छम, अनित्यम नित्यम, अस्माकम युष्माकम, अकर्तव्यम कर्तव्यम, नश्यति रक्षति, तो यह है विलोम पद। अब प्रश्न संख्या आठ, पर्यावरण संरक्षणस्य उपायानां समक्षे राइट और चिह्नं कुरुत, अन्येषां च क्रॉस इति। तो सर्वप्रथम है अधिकाधिकं वृक्षारोपणं करणीयं, बिल्कुल वाक्य सही है, इसलिए राइट का आंसर है, राइट का निशान है। वाहनानां प्रयोगः अधिकः करणीयः, यह वाक्य गलत है, इसलिए क्रॉस। यंत्रालयानां स्थापनं निर्जनस्थाने करणीयं, बिल्कुल ये वाक्य सही है, इसलिए राइट है। वृक्षकर्तनं करणीयं, रॉन्ग है। वृष्टेः जलं संरक्षणीयं, बिल्कुल सही है। उद्योगानां मलिनं जलं नद्यां न पातनीयं, वाक्य सही है। प्रतिदिनं यज्ञः करणीयं, वाक्य सही है। यज्ञेन वायुः प्रदूषितः भवति, वाक्य गलत है। तो यहीं पर।